इश्वर के द्वारा बनाई गई इस धर्ती पर ना जाने ऐसी कितनी ही जगे हैं जिनकी सुन्दर्ता और रहिस्यों को देख कर हम आश्चर चकित हो जाते हैं धर्ती पर पुदरत ने एक से बढ़कर एक चीजे दी हैं कहीं समंदर, नदियां और जर्ने हैं तो कहीं कहीं उचे उचे पहाड और बर्फ मौझूद हैं ये चीजें हमारे इस ग्रह को बेहद ही खुबसूरत बनाती हैं इन में से कुछ जगह तो ऐसी हैं जिनके बारे में शायद ही इनसानों को पता हो ऐसी ही एक जगह का वीडियो आजकल सोसल मीडिया पर बहुत वाइरल हो रहा है जिसे देखकर लोग आश्यर चकित हो रहे हैं ये वीडियो एक जर्ने का है जिसे देखकर लोगों के आश्यरे का ठिकाना नहीं रहा तो आजकी इस वीडियो में हम इसी जरने के बारे में बताने जा रहे हैं तो वीडियो बहुत ही इंट्रस्टिंग होने वाली है इसलिए अन्ति तक देखते रहें दुनिया भर में ना जाने कितनी ही खुबसूरत जगह मौजूद हैं अपने ही देज भारत में बहुत सारी ऐसी खुबसूरत जगह हैं जिनकी खुबसूरती देखकर हम आत्मे मुग्द हो जाते हैं भारत के दूद सागर, वाटरफॉल और अमेरिका के नाइग्रव वाटरफॉल की चर्चा तो हमेशा से ही होती आ रही है परन्तु इस वक्त ये अनोखा वाटरफॉल चर्चा में है जिसका वीडियो देखने के बाद बहुत से लोग इसके वास्तविक होने और ना होने पर भी बहस कर रहे हैं ये जर्णा कुछ इस तरह नीचे गिरता हुआ दिख रहा है कि मानो एक दुलहन अपने पारम पर वस्त्रों को पहने खड़ी हो इस जर्णे को देखकर ऐसा लगता है जैसे कोई लड़की साधी वाले जोड़े में खड़ी हो इसाई धरम में दुलहने सफेद रंकी पोसाक पहनती हैं और वीडियो में बह रहा जर्णा भी सफेद रंके गाउन के रूप में नजर आ रहा है उपर से जब जर्णा गिरना शुरू होता है तो लगता है जैसे सिर है और फिर नीचे आते आते जर्णा पूरी तरह शादी के लिए तैयार हुई दुलहन की तरह लगने लगता है इस जर्णे को वाटरफॉल ओफ ब्राइड यानि दुलहन का जर्णा कहा जाता है दावा किया जा रहा है कि यह अदुद जर्णा पेरू में मौजूद है अब विश्वसनी लगने वाले इस जर्णे की वीडियो को सोचल मीडिया पर 30 लाग से भी ज्यादा बार देखा जा चुका है जबकि एक लाग से भी ज्यादा लोगों ने इस वीडियो को लाइक किया है परंतु कई लोगों ने इसे नकली भी कहा है आपका क्या मानना है इस बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं तो आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलेगा तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थांक्यू फॉर वाचिंग